हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी चटपटा आम का मुरब्बा, जिसे आम की launji भी बोलते हैं। इसे आप बना करके रख लीजिए और महीनों तक खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कच्चे आम की launji बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार कच्चे आम लिए हुए हैं, एकदम ताज़े कच्चे आम आपको लेना है, यानी कि बहुत दबे हुए आम आपको नहीं लेना है। फ्रेश आम होगा तो launji ज़्यादा अच्छे बनेगी और ज़्यादा दिन तक टिकेगी। आम को हमने अच्छे से धो लिया था। अब एक पीलर की सहायता से हम आम का जो छिलका है ग्रीन वाला, वो हमें निकाल देना है। तो इस तरह से हम सारे आम को छील के तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आम को हमने इस तरह से छील लिया हुआ है। अब हम इसे कट करेंगे। तो पहले हम आम को ऐसे दो टुकड़े में कट करेंगे। इसके जो बीज हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो इस तरीके से हम आम के ये पीसेज कट करेंगे। आप चाहें तो लंबाई में भी काट सकते हैं, बट इस तरीके के पीसेज launji में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो देखिए ऐसे थोड़े-थोड़े से मोटे-मोटे हम टुकड़े कर लेंगे। अगर गुठली ज़्यादा हार्ड हो तो आप उसके किनारे का पल्प निकाल के उसका मुरब्बा बना सकते हैं। एक लोहे की कढ़ाई में लगभग तीन चम्मच के जितना मैंने तेल डाला है। तेल गर्म हो जाएगा। एक चम्मच सौंफ है, चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन ली हुई है मैंने, एक छोटा चम्मच जीरा है और यहाँ पर चौथाई छोटी चम्मच मैंने कलौंजी ली हुई है। अगर आप मेथी दाना पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा मेथी दाना भी डाल सकते हैं। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा ये मसाले इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे हींग और इन सारे मसालों को हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे। जैसे ही भून जाते हैं हल्के से, हम इसमें ये कच्चे आम ऐड कर देंगे और दो मिनट तक इस तरीके से चलाते हुए तेल में हमें आमों को दो मिनट तक भून लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हल्का सा भून लीजिए। थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे कि हमारे जो कच्चे आम हैं वो जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे। ये जो आम है अभी इनकी गुठली भी ज़्यादा हार्ड नहीं थी तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे मैंने दो मिनट तक भुना हुआ है। अब हम इसमें लगभग चार पाँच चम्मच के जितना पानी डाल देंगे। ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसे ढक करके हम दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। दो तीन मिनट में ही आम जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आम अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ हम पहले आम को पकाने के बाद ही डालेंगे, नहीं तो जो कच्चे आम हैं वो अच्छे से पक नहीं पाते हैं, इसलिए पहले आमों को पका लीजिए, देन इसके बाद गुड़ डालिए। तो यहाँ पर मैंने आधा कप के जितना गुड़ डाला हुआ है और साथ ही साथ हम इसमें चार बड़े चम्मच चीनी भी डालेंगे, क्योंकि जब हम launji बनाते हैं और इसमें गुड़ और चीनी मिक्स करके बनाते हैं तो launji का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो सिर्फ गुड़ या सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं, बट, बट आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा।
अब यहाँ पर हमने कुछ मसाले लिए हैं तो एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर है, तीखी वाली लाल मिर्ची है, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, आधा चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर, चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर है और एक छोटा चम्मच हमने काला नमक लिया हुआ है। आप चाहें तो इसमें आधा छोटी चम्मच सोंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो ये मसाले हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम में अब हम launji को पकाएँगे कम से कम तीन से चार मिनट तक, या तब तक इसे हमें पकाना है जब तक कि launji थोड़ी सी थिक नहीं हो जाती है और जो गुड़ हमने इसमें डाला है वो अच्छे से पिघल नहीं जाता है। और आधा छोटी चम्मच हमने इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाला हुआ है, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है ये। अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं गुड़ भी अच्छे से पिघल चुका है और launji की कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि जब ये ठंडी होगी तो थोड़ी सी और भी थिक हो जाएगी। तो बस अब हम इसे इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। मसाले डालने के बाद मैंने लगभग तीन मिनट तक इसे पकाया हुआ है। ये हमारी कच्चे आम की एकदम बहुत ही टेस्टी चटपटी सी launji बनके तैयार है। आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। और जब ये ठंडी हो जाए तो इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भर करके आप महीने भर तक खा सकते हैं, बट आपको इसे फ्रिज में रखना होगा ताकि इसे आप ज़्यादा लंबे समय तक यूज कर सकें। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।